नमस्कार, आज के वक्तव्य भारती और गीतिनाट्य अंधा युग भाग पांच में आप सबका स्वागत, वंदन, अभिनंदन। अपने पिछले वक्तव्य में हमने अंधा युग के पांचवें अंक के विषय में, उसकी कथा के विषय में विस्तार से जानने का प्रयास किया था। आज हम इस कृति में किस लय या टोन का उपयोग किया गया है, जिस प्रकार का कथा गायन इसमें अंकित है वो किस प्रकार का है, और इसके साथ-साथ इसके चरित्रों के चरित्रांकन के विषय में जानने का प्रयास करेंगे। नाट्य कृति में प्रसंग, पात्र, परिस्थिति के अनुकूल परिवर्तित होती लय या टोन कथा को अटूट बनाने के लिए, कथा की पृष्ठभूमि का निर्माण करने के लिए, घटनाओं की सूचना देने के लिए, आगामी घटनाओं का संकेत करने के लिए और इसके साथ ही संभावित परिवर्तनों की सूचना देने का एक माध्यम होता है। अंधा युग गीति नाट्य में प्रथम और द्वितीय अंक में गायन संक्षिप्त है और घटनाओं के सूच्य मात्र हैं, जबकि अंत के कथा गायन की परिधि अपेक्षाकृत विस्तृत है। भारती जी ने निर्देश में स्पष्ट करते हुए ये कहा है कि कथा गायक स्त्री अथवा पुरुष दोनों होने चाहिए, जिन्हें छंद परिवर्तन के साथ-साथ अपनी भूमिकाओं में भी परिवर्तन करना चाहिए। कथा गायन के साथ अत्यधिक वाद्यों का उपयोग करना भारती जी की दृष्टि में उचित नहीं है, क्योंकि ऐसा करने से गायक के स्वर प्रमुख नहीं रह पाते। वाद्यों के शोर के कारण उसका स्वर धीमा पड़ जाता है। अंधा युग के चरित्र टूटे, विखंडित, आस्थाहीन हैं। मानवतावादी दृष्टि से यदि हम उन्हें एक सूत्र में बांधने का प्रयास करें भी तो भी उनमें एक चीज स्पष्ट रूप से उभर कर आती है और वो है अंधापन। ये अंधापन भय का है, मोह का है, अनास्था का है, मूल्यहीनता का है। कृष्ण का गोलोक गमन मिथक के रूप में हमारे सामने आता है। कवि ने नई आशा को विकसित करने का प्रयास किया है, जिसमें सभी के दायित्व बदल जाते हैं। कृष्ण, संजय, युयुत्सु, धृतराष्ट्र इत्यादि का दायित्व वहन करते हैं और अपना दायित्व मानव मात्र को दे देते हैं और अपेक्षा करते हैं कि मानव भविष्य में स्वार्थ को छोड़ देगा, मूल्यों को ग्रहण करेगा और एक ऐसे युग का निर्माण करेगा जहां इस अंधेपन का कोई निशान ना होगा। अश्वत्थामा केंद्रीय और सर्वाधिक प्रभावशाली पात्र के रूप में इस कृति में उभर कर आए हैं। कृष्ण की सम्मति पर युधिष्ठिर अश्वत्थामा हतः इति नरोवा कुंजरोवा कहकर गुरु द्रोणाचार्य के अस्त्रों को रखवा देते हैं। पुत्र की मृत्यु का आभास पाकर द्रोणाचार्य अपने आप को युद्ध से विरत कर लेते हैं और ऐसे में पांडव उनकी हत्या कर देते हैं। अश्वत्थामा को जब ये बात पता चलती है तो वो प्रतिशोध की अग्नि से जल उठता है। ये अर्ध सत्य उसे अंदर ही अंदर कुंठा से, पीड़ा से, संत्रास से भर रहा था। वो मृत्यु की कामना से आगे बढ़ता है, किंतु फिर संकल्प करता है कि मैं संपूर्ण पांडवों का नाश करूंगा।
धृष्टद्युम्न के द्वारा अपने पिता की हत्या करना उसे कहीं पर भी न्यायोचित नहीं लगता। अश्वत्थामा निराश, विकृत, असामान्य मनोग्रंथियों से भर उठता है, प्रतिहिंसा से भर उठता है और प्रतिशोध की अग्नि में जलते हुए वो नर पशु तुल्य बर्बर बन जाता है। इतना ही नहीं, अश्वत्थामा याचक की हत्या कर देता है। संजय को पांडवों का पक्षधर मानकर उनका गला दबाने का प्रयास करता है, किंतु कृपाचार्य आदि के द्वारा समझाने पर उन्हें छोड़ देता है। पांडवों के शिविर में रात्रि में चुपचाप प्रवेश करके निद्रा में मग्न धृष्टद्युम्न, शिखंडी पांडवों का वध कर अपनी पार्श्विक तुष्टि को संतुष्ट करके वे संतोष का अनुभव करता है। अश्वत्थामा का तर्क है कि जब कौरवों और पांडवों ने अपनी अपनी मर्यादा का उल्लंघन किया है तो केवल मात्र उसके लिए ही मर्यादित होना अनिवार्य क्यों है? वे पांडवों का वध करके ही शांत नहीं होते, अपितु पांडवों के संपूर्ण वंश का नाश करना चाहते हैं और इस दृष्टि से उत्तरा के गर्भ पर ब्रह्मास्त्र गिराते हैं, जिससे पांडव वंश समूल समाप्त हो जाए। उनके इस आचरण पर कृष्ण उन्हें शाप देते हैं और उनकी मणि छीन लेते हैं। मणि छीनने के कारण निरंतर उस स्थान से रिसते हुए मवाद के कारण अश्वत्थामा पीड़ा से बिलबिला उठते हैं। पराक्रमी, स्वाभिमानी अश्वत्थामा स्पष्टवादी हैं। कृष्ण से शत्रुता रखते हैं, क्योंकि कृष्ण ने युधिष्ठिर को अर्ध सत्य के लिए दंडित नहीं किया था और अश्वत्थामा को उनके प्रतिशोध के लिए दंडित किया। किंतु शत्रुता होने पर भी वो कृष्ण के गुणों के प्रशंसक हैं। कृष्ण के पैरों से रिसते खून और मवाद के साथ ही अश्वत्थामा के घावों की पीड़ा धीरे-धीरे कम होने लगती है और अश्वत्थामा का मन आत्मग्लानि से भर उठता है। उन्हें लगता है कि कृष्ण इतने भी निर्दयी नहीं हैं। आत्मा अन्वेषण की प्रक्रिया में वे अपनी अमानुषिक पाशविकता, अर्ध सत्य से जनित घृणा, जुगुप्सा को तटस्थता के साथ स्वीकार करते हैं। वे कहते हैं, जिसको तुम कहते हो प्रभु, वह था मेरा शत्रु। जिसको तुम कहते हो प्रभु, वह था मेरा शत्रु, पर उसने मेरी पीड़ा भी धारण कर ली। जख्म है बदन पर मेरे, लेकिन पीड़ा सब शांत हो गई बिल्कुल। मैं दंडित लेकिन मुक्त हूँ। कृति का दूसरा प्रमुख पात्र धृतराष्ट्र है। रुग्ण भाई पांडु के वन गमन के उपरांत दृष्टि बाधित धृतराष्ट्र को कौरव सिंहासन पर बिठा देते हैं। अंधत्व से उत्पन्न उनकी वैयक्तिक सीमाओं ने उन्हें बाहरी यथार्थ जगत से एवं सामाजिक मर्यादाओं से काटकर अंतर्मुखी बना दिया था। वे विदुर के सम्मुख अपनी सीमाओं को स्पष्ट रूप में स्वीकार करते हैं। मेरा स्नेह, मेरी घृणा, मेरी नीति, मेरा धर्म। मेरा स्नेह, मेरी घृणा, मेरी नीति, मेरा धर्म बिल्कुल मेरा ही व्यक्तित्व था। उसमें नैतिकता का कोई बाह्य मापदंड था ही नहीं। यदि धृतराष्ट्र पुत्र मोह में ना फंसते या उन्हें सिंहासन का मोह ना होता तो शायद महाभारत का युद्ध भी ना होता।
वे कहते हैं अन्यत्र, कौरव जो मेरी मांसलता से उपजे थे, वे ही थे अंतिम सत्य। मेरी ममता ही वहां नीति थी, मर्यादा थी। वे स्पष्ट रूप से स्वीकार कर रहे हैं कि कौरव क्योंकि मेरे पुत्र थे, इसलिए उनके प्रति स्वाभाविक रूप से मेरी ममता का होना किसी भी प्रश्न का, किसी भी प्रत्युत्तर की अपेक्षा नहीं रखता। और इसीलिए मैंने जब जब जो जो निर्णय लिए, वो मैंने अपने पुत्रों के हित में ही लिए। मेरी ममता नीति के, मर्यादा के, आस्था के, न्याय के सामने आकर खड़ी हो गई। कौरव वंश के समूल विनाश के उपरांत वे वस्तु जगत के प्रति उन्मुख होते हैं। वे समझते हैं कि सत्य वैयक्तिक सीमाओं में आबद्ध होकर बाहरी जगत तक विस्तृत है। इतना ही नहीं, गांधारी जिन्होंने जानबूझकर अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली थी, जो केवल वही सुनना या वही जानना चाहती थी जो वो स्वीकार करती थी, ऐसे में जब गांधारी कृष्ण को शाप देती हैं, तब धृतराष्ट्र उन्हें रोकने का प्रयास करते हैं। युद्ध की विध्वंसात्मकता, रक्तपात एवं त्रासद परिणति धृतराष्ट्र को व्यथित कर देती है, भविष्य के लिए चिंतित करती है और वे भयभीत हो जाते हैं। उनका नैतिक अंधत्व यथावत बना रहता है। उनके अंदर व्यक्तिगत जीवन जीते हुए सुख सुविधाओं से युक्त, ऐश्वर्य से युक्त राज्य भोगने की ललक आद्यंत बनी रहती है और इसीलिए वो अश्वत्थामा द्वारा उत्तरा के गर्भनाश पर युयुत्सु को राज्य दिए जाने की आशा करने लगते हैं। वो इस कृत्य का विरोध नहीं करते, अपितु इसे ठीक मानते हैं।
अंधा युग में कृष्ण युद्ध के सूत्रधार हैं। सबके पाप और पुण्य, धर्म और अधर्म, इन सब का दायित्व कृष्ण ने अपने ऊपर लिया हुआ था। वे एक युग पुरुष के रूप में कृति में आद्यंत छाए हुए हैं। दार्शनिक, राजनैतिक, मित्र, भावुक व्यक्ति और अनासक्त इत्यादि अनेक विरोधी तत्वों से निर्मित अपने व्यक्तित्व के कारण ही कृष्ण अन्य पात्रों के मन में अपनी भिन्न भिन्न छवि अंकित करने में सफल रहते हैं। अश्वत्थामा और गांधारी कृष्ण को मर्यादाच्युत वंचक मानते हैं। दुर्योधन और भीम के मल्ल युद्ध के दृष्टा और कृष्ण के बड़े भाई बलराम उन्हें कूटनीतिज्ञ और मर्यादाहीन समझते हैं। वे मानते हैं कि जब जब जहां जहां परिस्थितिवश कृष्ण ने आवश्यकता समझी, वहां उन्होंने मर्यादा का हनन किया है। उन्होंने कूटनीति का सहारा लिया है। कृष्ण अपनी क्षमता और अनासक्त योग से नक्षत्रों की गति को भी बदलने में सक्षम है। निरासक्त, निर्विकार होते हुए भी श्री कृष्ण महाभारत युद्ध के सूत्रधार के रूप में हमारे सम्मुख प्रस्तुत होते हैं। कृष्ण ने अर्जुन से कहा, मैं हूं परात्पर, जो कहता हूं करो, सत्य जीतेगा, मुझसे लो सत्य, मत डरो। जिस समय अर्जुन युद्ध में अपने सामने अपने ही संबंधियों को देखकर विचलित हो जाते हैं कि मैं अपने संबंधियों को ही कैसे मारूं, कैसे उनकी हत्या करने के लिए मैं अस्त्रों को धारण करूं? तब कृष्ण उन्हें शांत करते हैं, उन्हें प्रबोध करते हैं कि तुम तो कुछ भी नहीं कर रहे हो, जो कुछ कर रहा है, जो कुछ करा रहा है, जो होना था, जो हो रहा है और जो होगा, उन सब का कर्णधार तो मैं हूं। विदुर मानते हैं कि कृष्ण में ही सारे इतिहासों की, सारे नक्षत्रों की गति समाहित है। केवल अनासक्त कृष्ण ही हैं जो मर्यादा की उलझी हुई इस डोर को सुलझा सकते हैं, क्योंकि महाभारतीय युग में दोनों ही पक्षों ने मर्यादा का हनन किया था। ये डोर इतनी उलझ गई थी कि किसी से भी सुलझाए नहीं सुलझ रही थी। केवल कृष्ण ही ऐसे थे जो तटस्थ थे और उन पर ही ये दायित्व था कि वो भविष्य की रक्षा कर सकते थे। कृष्ण के चरित्र में अन्य विशेषताओं के साथ-साथ एक प्रमुख विशेषता यह भी है कि वो विनीत हैं, झुके हुए हैं। गांधारी जब उन्हें शाप देती हैं तो वो उसका विरोध नहीं करते, अपने अपने लिए कोई बचाव नहीं करते, किसी भी बात का प्रतिवाद नहीं करते हैं, प्रत्युत्तर नहीं देते हैं, केवल विनीतता के साथ उसे शिरोधार्य कर लेते हैं। कृष्ण आत्मघाती प्रेत योनि में जन्मे लोगों को उस योनि से मुक्त करने का माध्यम भी बनते हैं। अश्वत्थामा की निरंतर मवाद घिसने से होने वाली पीड़ा को हर लेते हैं। जैसे जैसे व्याघ के बाण से घायल उनके पैरों से रक्त और मवाद रिसने लगता है, वैसे वैसे अश्वत्थामा की पीड़ा भी कम होने लगती है।
उनके माध्यम से धर्मवीर भारती ने दायित्वपूर्ण जीवन जीने का प्रबोध किया है। वस्तुतः कृष्ण का अंत केवल नश्वर शरीर का क्षय है। अनासक्त ज्योति प्रकाश पुंज का अंत कभी भी नहीं हो सकता। कृष्ण के अनुसार मर्यादा युक्त आचरण में, नित नूतन सृजन में, निर्भीकता के, साहस के, ममता के, रस के क्षण में जीवित और सक्रिय हो उठूंगा मैं बार बार। कृष्ण सूचित करते हैं कि मैं अपना दायित्व मानव को दे रहा हूं, और वो दायित्व क्या है? नया निर्माण। किसका निर्माण? भविष्य का निर्माण, जिसमें स्वार्थहीनता होगी, जिसमें निर्भय होकर मानव जी सकेगा, साहसपूर्ण आचरण करेगा, ममता से भरा होगा, सर्वत्र संवेदना की रसधारा बहती मिलेगी। और ऐसे क्षण में जब मर्यादा से युक्त मानव आचरण करेगा, तब कृष्ण बार-बार उपस्थित होकर उसका मार्गदर्शन करेंगे। भारतीय पौराणिक जगत में गांधारी एक विवादित पात्रा के रूप में उपस्थित रही हैं। वे अंध प्रवृत्तियों की प्रतीक हैं, अंतर्मुखी हैं, निर्मम हैं, कठोर हैं और जैसे स्त्री के लिए कोमलता का होना अनिवार्य मान लिया जाता है, वो इससे विपरीत आचरण करती हैं। सहज आक्रोश में आकर तत्काल निर्णय ले लेती हैं। अपने पुत्रों के प्रति उनका ममत्व मोहांधता की स्थिति तक पहुंचा हुआ है। वे केवल वही देखना चाहती हैं जो उन्हें अभिप्रेत है। अपने पुत्रों का हर कार्य उन्हें उचित लगता है और वो उनके साथ खड़ी हुई दिखाई देती हैं। याचक द्वारा कौरवों और दुर्योधन की विजय की असत्य भविष्यवाणी गांधारी का मन मोह लेती है, वो पुलकित हो उठती हैं और उसे पुरस्कृत कराती हैं। वे कहती हैं, होगी, अवश्य होगी जय। मेरी यह आशा यदि अंधी है तो भी पर जीतेगा दुर्योधन, जीतेगा। यदि गांधारी चाहती तो वो दुर्योधन को रोक सकती थी। युधिष्ठिर पांच गांव लेकर अलग होने की बात स्वीकार कर चुके थे, पर दुर्योधन यदि दूत क्रीड़ा में उन्हें ना हराता, पांच गांव देने की बात भी स्वीकार ना करता, गांधारी उसे समझाती तो संभवतः महाभारत का ये विनाशकारी युद्ध टल जाता। गांधारी स्वेच्छा से अपनी आंखों के ऊपर पट्टी बांध लेती हैं। नारियोचित विनम्रता, कोमलता का उनके चरित्र में हमें अभाव दिखाई देता है। धृष्टद्युम्न का वध करने के पूर्व अश्वत्थामा उसकी आंखें निकाल लेते हैं। ये भयानक दृश्य गांधारी को रोमांचित कर लेता है और वो इसे अश्वत्थामा की उदारता मानती हैं। कृष्ण को प्रवंचक मानकर उन्हें शाप देती हैं। वे कहती हैं, प्रभु हो या परात्पर हो, कुछ भी हो, प्रभु हो या परात्पर हो, कुछ भी हो, सारा तुम्हारा वंश इसी तरह पागल कुत्तों की तरह एक दूसरे को परस्पर फाड़ खाएगा। तुम खुद उनका विनाश करके कई वर्षों बाद किसी घने जंगल में साधारण व्याघ के हाथों मारे जाओगे। इस प्रकार हम देखते हैं कि अंत तक गांधारी कौरवों के पक्ष में खड़ी रहती हैं। उनके पुत्र उचित अनुचित जो कुछ करते हैं उनकी सहमति उनके साथ रहती है। जब अंत में उनके द्वारा दिए गए शाप को कृष्ण निर्विरोध अंगीकार कर लेते हैं, तब उन्हें थोड़ी बहुत आत्मग्लानि अवश्य होती है। इस वक्तव्य में हमने अंधा युग कृति के तीन प्रमुख पात्रों के चरित्रों को जानने का प्रयास किया। अश्वत्थामा, धृतराष्ट्र, कृष्ण और गांधारी। अगले वक्तव्य में हम अन्य पात्रों के विषय में जानेंगे। इसके साथ ही अंधा युग के अतिरिक्त भारती जी ने और जिन रचनाओं का सृजन करके साहित्य लोक में कीर्ति स्थापित की है, उनके विषय में भी हम बात करेंगे और जानेंगे कि उन्होंने किस प्रकार से अनेक विधाओं में सृजन करके अपने पाठकों को लाभान्वित किया है। धन्यवाद।